सो गाइज मैंनेम इस आसीस और वाचिंग रेसले श्ट्रोक रेसलमेनिया 39 के लिए ओफीसियल तोर पर यह एनाउंस हो चुका है कि सारलेट फिर अपना स्मैकडाउन वुमेंस सी एंपेसिप को डिफेंड करने वाली है और किसी के अगेंस्ट नहीं बलके रिया रिप्ली के अगेंस्ट तो क्या इस वाले मैच को रिया रिप्ली रेसलमेन 39 में जीतने वाली है तो आज कि शुरू करने वाले हैं जैसा कि मुझे अब आपको बतानी क्यों सकता नहीं है लेकिन फिर भी काफी लोगों को यह बात पता नहीं होगी कि इस साल के विमेंस रोयल रंबल 2023 को और कोई नहीं बल्कि गाइज रिया रिप्ली जितती हैं और रिया रिप्ली इस साल के विमेंस रोयल रंबल की वीजेता हो चुकी है उसके बाद हमें यह देखनी को मिलता है कि रिया रिप्ली सेलेक्ट करती है और कि हमारे करेंट स्मैक्डॉन वोमेंस चैंपियन सारलेट फिर्ड को सैयलेट फिर्ड लास्ट येर के लास्ट जो स्मैकड़ून हमें देखने को मिलता है 2022 का उसमें वह रौनरयोजी को हडा के हमारे स्मैकड़ून के वोमें श्यांपियन बनती है और इसके बाद हमें इनका नया चलेंज और और को इन पे नहीं बलकि या रिप्ली के बीच में देखनी को मिलता है और इस वाले मैच को डबल डबली ऑफीसियल तौर पे एनाउंस कर चुकी है और गाइस मुल्टिपल रिपोर्ट का यह भी कहना है कि पहले डबल डबली यह प्लान कर रही थी स्मैक डाउन Najvat को मैच है यहाँने कि अन्डिस्पिटेड टैक्टिम चैपीशब विच में 39 का नाइट1 का में इवेंट मैच हमें देखने को मिलेगा इस माले नाइटरों में क्या ही हुआ है मुझे बतायने का आपको ज़रुबरत नहीं है और गाइस माना यह जा रहा है कि इस वाले मैच को और को ही नहीं बालके की डीयर रिप्री cheers जीतेंगी और वो हमारे न्यूव ofere की वुमेंज्स चैम्पियन बनेंगी तो बोrens ौच चाह गाईस की इस वले मैच के रिजल्ठ हमें उच हिए सकता है यह हमारे न्यूक्ट चैम्पियन सकती है स्माक दउन के पब कर माच करना है पारत puls